Hello everyone, welcome to Priya's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मिक्स वेजिटेबल का अचार। जो सर्दियों में आसानी से सब्जी मिलती हैं उन्हीं का अचार आज आपको बनाना बताऊंगी और बहुत टेस्टी लगता है। तो उसके लिए मैंने कुछ सब्जियां ली हैं जिसमें गाजर है, मूली है और शलगम और गोभी, और ये कुछ हरी मिर्च और अदरक भी ली है। तो सबसे पहले हम इन सब्जियों में थोड़ा सा नमक और हल्दी ऐड करेंगे, जिससे नेचुरली बहुत सारा पानी होता है इस सब्जियों का, वो अच्छी तरह निकल जाएगा। तो इनको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे और इन्हें बारह घंटे के लिए रख देंगे। हरी मिर्च और अदरक में हम अभी कट नहीं करेंगे और ना ही इसमें नमक ऐड करेंगे। बारह घंटे हो गए हैं, सब्जियां देख सकते हैं कलर भी चेंज हो गया और थोड़ी सॉफ्ट भी हो गई और पानी बहुत ज़्यादा छोड़ दिया है। तो इसको हम छन्नी से पानी अलग कर लेंगे। अब इसको एक दो मिनट रखेंगे जिससे पानी पूरा निकल जाए। ये देखिए पानी पूरा निकल गया है। अब इन सब्जियों को एक दो घंटे के लिए हम धूप में सुखा लेंगे। एक दो घंटे के बाद देखिए सब्जियां सॉफ्ट हो गई हैं और इनमें बिल्कुल मॉइस्चर नहीं रहा है, तो ये अचार बनाने के लिए तैयार है। और ये सब्जियां के अलावा मैंने हरी मिर्च और अदरक लिया था, उसको भी कट करके रख लिया है। तो अब हमारी वेजिटेबल्स तैयार हैं। अब हम मसाला तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने ये मसाला लिया है जिसमें जीरा है। इन सारे मसालों को मैंने अच्छी तरह हल्की आंच में ड्राई रोस्ट कर लिया है। ये थोड़ी सी सौंफ है, मेथी दाना, आठ दस काली मिर्च, चार लौंगें और साबुत खड़ा धनिया। और ये कुछ कलौंजी ली है, एक चम्मच। कलौंजी को ड्राई रोस्ट नहीं किया और सारे मसालों को अच्छी तरह ड्राई रोस्ट करके रख लिया, जिससे खुशबू बहुत अच्छी आती है अचार में। तो आप मसालों को ड्राई रोस्ट करके ही अचार में डालें, कोई भी अचार बनाएं। और कुछ ये मैंने सरसों ली है, चार चम्मच सरसों दाने हैं, इनको भी हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लिया था। अभी सारे मसाले हम मिक्सी जार में पीस कर दरदरा सा पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरह का पाउडर बन के तैयार होगा। अब इन सब्जियों में हमने जो अदरक और हरी मिर्च कट करके रखी थी उसको भी ऐड कर लेंगे। हरी मिर्च से थोड़ा सा तीखा चटपटा सा अचार बनता है तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब जो हमने मसाला बनाया है उन सारे मसालों को, कलौंजी को एक साथ ऐड कर लेंगे। इसके बाद हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। नमक को आपको ध्यान देना है, हमने पहले भी नमक ऐड किया था तो सब्जियों में नमक है। थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे और थोड़ी सी एक चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच कश्मीरी मिर्च, थोड़ा सा अमचूर पाउडर भी ऐड करेंगे। ये मैंने सरसों का तेल पका लिया है, मतलब धुआं आने तक हमें पकाना है, कच्चा तेल यूज़ नहीं करना है। और ठंडा होकर फिर हम अचार में ऐड करेंगे। अब ये Vinegar है, वाइट Vinegar, इसको आधा कटोरी मैं ऐड कर रही हूँ। और हमें कुछ भी नहीं चाहिए इस इस अचार के लिए। ये तुरंत भी आप खा सकते हैं, ये अचार अब तैयार है, लेकिन दो तीन दिन बाद खाएंगे तो ये अचार और भी टेस्टी बनके तैयार होगा। इसे आप कांच के जार में स्टोर कर लीजिए।
और ये आपका लंबे समय के लिए चलेगा। तो अगर आपको अचार आप बनाइए, ट्राई कीजिए और कमेंट्स करके बताइए। और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.